नमस्कार, स्वागत है आपका The News15 पर और मैं हूं आपके साथ प्यारे मोहन त्रिपाठी। प्यार एक ऐसा शब्द है कि इसको सही रूप में लिया जाए तो इसमें सब कुछ समाहित हो जाता है। प्यार समर्पण, त्याग और बलिदान का प्रतीक है। उसे प्यार तो कतई नहीं कहा जा सकता जिसके नाम पर किसी की जान ले ली जाए, वह भी उसकी जिससे आप प्यार करने की बात कर रहे हो। दरअसल यह हवस होती है जिसमें पात्र व्यक्ति सब कुछ अपने हिसाब से चाहता है। इसे एकतरफा प्यार कहा जाता है। कुछ मनचले और सन की टाइप के लड़के किसी लड़की के बात करने को प्यार समझ बैठते हैं और उसके पीछे लग जाते हैं। समाज में एक तरफा प्यार बहुत घातक साबित हो रहा है। ये लड़के किसी भी तरह से उस लड़की पर अपना एक तरफा प्यार थोपना चाहते हैं। तो क्या कोई लड़की आपका प्यार स्वीकार नहीं करे तो आप उसको मार डालोगे? झारखंड के दुमका में एक तरफा प्यार के मामले में लड़की को पेट्रोल छिड़क कर आग के हवाले करने की वारदात इसी तरह की है। आप लड़के के दुस्साहस देखिए कि लड़की अपने घर में सो रही थी और उस पर खिड़की से पेट्रोल फेंक कर उसे आग के हवाले कर दिया गया। लड़के के दिमाग में कितनी क्रूरता भरी होगी उसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि लड़का लड़की को जलता देख मुस्कुरा रहा था और डांस भी कर रहा था। दरअसल झारखंड में सियासी उथल-पुथल के बीच इस वारदात ने झारखंड में महिला सुरक्षा, बेटी पढ़ाओ-बेटी बचाओ सहित तमाम दावों को खोखला साबित कर दिया। झारखंड की उपराजधानी मानी जाने वाली दुमका में यह जो सनसनीखेज मामला सामने आया है, इसमें पीड़िता बारहवीं कक्षा की छात्रा अंकिता थी। मोहल्ले में ही रहने वाले सनकी युवक शाहरुख ने पेट्रोल छिड़क कर इसे आग के हवाले कर दिया और इलाज के दौरान इसकी मौत हो गई। इस वारदात में अंकिता 90% तक जल गई थी। बेहतर इलाज के लिए उसे राजधानी रांची के रिम्स अस्पताल लाया गया था, पर डॉक्टर इसे बचा ना सके। आरोपी युवक शाहरुख को पुलिस ने गिरफ्तार तो कर लिया है, पर अंकिता की हत्या पर मुस्कुराने वाले शाहरुख को मिलने वाली सजा समाज में क्या कोई संदेश दे पाएगी? सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर कब तक ऐसे सन की युवकों को शिकार देश की बेटियां होती रहेंगी? आखिर इस तरह की वारदातों पर अंकुश क्यों नहीं लग पा रहा है? कानून के साथ ही समाज के ठेकेदार क्या कर रहे हैं? कानून कार्रवाई तो लचर होती ही है, पर समाज भी इस तरह की वारदातों को रोकने का कारगर प्रयास नहीं करता। ऐसे कितने परिवार हैं जिन्होंने इस तरह के सन की युवाओं को अपनाने से इनकार किया है। ऐसे कितने परिजन हैं जिन्होंने खुद अपने हाथों से ऐसे लड़कों को सजा दी है। आज की तारीख में तो गजब का माहौल है कि ऐसे कितने मामले हैं कि युवा अपराध करते हैं और उसकी वीडियो बनाकर खुद ही वायरल कर देते हैं। ये लड़का भी अपनी घिनौनी करतूत पर मुस्कुरा रहा था और डांस कर रहा था। क्या हमारी बेटियां ऐसे सन के लड़कों की शिकार होती रहेंगी? क्या देश में वास्तव में बेटियों की सुरक्षा हो पा रही है?
देखने की बात यह भी है कि पड़ोस में रहने वाले लड़के ने इस वारदात को अंजाम दिया है। पड़ोस में यदि इस तरह की वारदात होती है तो अचानक नहीं होती, उसकी अपनी पृष्ठभूमि होती है। लड़की इंटर में पढ़ रही थी, यह उम्र बच्चों के लिए अपना करियर बनाने का होता है। आप कल्पना कीजिए कि पढ़ लिख कर अपना करियर बना रही छात्रा से यह सन के लड़का एक तरफा प्यार कर रहा था। जब इस लड़के ने इस छात्रा को जिंदा जलाया है तो उससे पहले भी छात्रा को कितनी मानसिक प्रताड़ना से गुजरना पड़ा होगा। इस देश और समाज का दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि इस तरह के मामले में कुछ दिन सुर्खियों में रहते हैं, फिर लोग भूल जाते हैं और यही वजह है कि इस तरह की वारदात होने की आशंका समाज में हमेशा बनी रहती है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए The News15. नमस्कार।